Welcome to Captain Agro friends. Hello guys, कैसे हो आप सभी लोग। मैं आप सभी का वेलकम करता हूं यूट्यूब चैनल CAPTAIN AGRO में। गाइस कल हमारी क्लास नहीं लग पाई थी, आ, आज हम पढ़ेंगे यहाँ पर Groundnut. कल क्लास क्यों नहीं लगी भाई? क्योंकि कल अम्फान आ रहा था। आप लोग बोल रहे होंगे कि सर कोटा में थोड़ी आया था। बिल्कुल कोटा में नहीं आया, लेकिन यार उसकी थोड़ी थोड़ी हवाएं चल रही थी और जो मेरा घर है लॉकडाउन के चलते कंप्लीट नहीं हो पाया, मतलब गेट तक नहीं लगे। तो गेट की जगह पे चद्दर टंगे हुए हैं, जैसे ही थोड़ी सी हवा आए और ढम ढम ढम, तो काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आती वीडियो में, इसकी वजह से हमारी कल क्लास नहीं हो पाई। और आज हम यहाँ पर पढ़ेंगे Groundnut को, मूंगफली को। और मूंगफली अपने आप में एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्रॉप है, ठीक है। हमने एग्रोनॉमी के अंदर, सस्य विज्ञान के अंदर हमने सीरियल क्रॉप पढ़ी। सीरियल के बाद में हमने सीरियल मतलब अनाज वाली फसलें हमने पढ़ी। उसके बाद हमने पल्सेस क्रॉप को पढ़ा, दलहनी फसलों को हमने पढ़ा, और उसके बाद में हमने क्या स्टार्ट किया यहाँ पर ऑयल सीड क्रॉप, जिसमें हमारे दो वीडियो लेक्चर पहले हो गए, जिसमें पहला हमने इंट्रोडक्शन देखा था, सिलेबस देखा था, उसके बाद सेकंड के अंदर हमने मस्टर्ड को पढ़ा था। आई होप आप लोगों ने इस वीडियो को बिल्कुल अच्छे से एंजॉय किया होगा, बिल्कुल अच्छे से देखा होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी एग्रीकल्चर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। इसके अलावा थोड़ा सा मैं बात करना चाहूंगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले टेलीग्राम ग्रुप के बारे में। देखो, जो टेलीग्राम ग्रुप है किस लिए बनाया गया है, तो इसलिए बनाया गया है ताकि आपको वहां पर नोट्स मिल सके। अगर आपके कोई डाउट्स हैं, कोई कंफ्यूजन है, कोई क्वेश्चंस हैं, तो आप वहां पर अपलोड कर सके, उनके आंसर आपको वहां पर मिल जाते हैं। बट यार आप इसका बिल्कुल गलत यूज कर रहे हो टेलीग्राम ग्रुप का। मुझे पता है कि लॉकडाउन चल रहा है और लॉकडाउन चलते आपका टाइम पास नहीं हो रहा है, तो आप ग्रुप पे आकर टाइम पास करते हो। तो यार ऐसा ना करें। एक घंटे के अंदर अंदर जैसे ही मैं मैसेज देखता हूं तो 1000 से 2000 मैसेजेस आपके हो जाते हैं, जिनमें कोई, आ, कोई सेंस नहीं है, फालतू के मैसेज सारे के सारे बिल्कुल बकवास। तो यार प्लीज आप फालतू की आ, मतलब बहसबाजी ग्रुप पर ना करें। भाई ग्रुप आपके लिए बनाया गया है, आपकी हेल्प के लिए, आपकी सुविधा के लिए, आप उसको दुविधा में कन्वर्ट ना करें। एक सेकंड में आपको रिमूव कर दिया जाएगा, और रिमूव करने का मतलब है आप आ, सोच लो, मतलब एक तरीके से कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस या, या कुछ आपको बताना होगा, उस चीज से आप चूक जाओगे। तो गाइज इसीलिए यार उसको एज अ हथियार, हथियार आप समझे, क्योंकि ग्रुप पे आपको वो सब कुछ चीजें मिलेगी, वो सब कुछ नोट्स मिलेंगे, पूरे इंडिया के अलग-अलग कोने से नोट्स अपलोड होते हैं, सारे के सारे नोट्स आपको मिलेंगे। तो एक तरीके से हथियार है आपके एग्जाम का, या तो आप उसको हथियार बना ले या फिर बस। इसलिए गाइज थोड़ा सा ध्यान दे यार, अब आप बड़े हो गए, ट्वेल्थ के बाद आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, कॉलेज में आने वाले हो, तो ग्रुप पे बहसबाजी बिल्कुल ना करें।
ग्रुप सिर्फ आपकी हेल्प के लिए है, आप वहाँ पे नोट्स अपलोड कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो आप उसको वहाँ पर डाल सकते हैं। इसके अलावा कुछ कमेंट्स मेरे पास आए कि सर पर्सनली कोई बॉयज़ हैं जो हमें इस तरीके से मैसेज करते हैं, तो सबसे पहली प्राइवेसी आपके पास है कि आप उसको ब्लॉक कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, आप उसको तुरंत ब्लॉक कर दें, बाकी फालतू की बहस आप ग्रुप के अंदर ना करें बिल्कुल भी। तो गाइज I hope आप लोगों को सबको समझ में आ गया होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का वीडियो लेक्चर हमारा काफी ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो लेक्चर होने वाला है। आज हम Groundnut पढ़ने वाले हैं, मूंगफली पढ़ने वाले हैं, करीबन करीबन आपके पांच से छह पेज भरने वाले हैं। तो बिल्कुल अच्छे से रजिस्टर लेके बैठो, नोट करते हुए चलो, समझते हुए चलो, कोई भी डाउट है तो कमेंट करो, आंसर आपको दिया जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार कमेंट सेक्शन में जय जवान जय किसान लिख दो और सेशन को, वीडियो को बिल्कुल अधिक से अधिक शेयर कर दो। बिल्कुल अधिक से अधिक शेयर का मतलब है सभी एजी वाले स्टूडेंट के पास पहुंच जाए। फेसबुक, व्हाट्सएप सब पर शेयर करो। इसके अलावा यार आप लोगों ने मेरा जो दूसरा चैनल है उसको सब्सक्राइब नहीं किया अब तक, आप सब्सक्राइब करें, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, लवप्रकाश गोमे नाम से है, ठीक है। तो आप उसको सब्सक्राइब करो, वहां पर भी कुछ अजीबोगरीब न्यूज आपको मिलती रहेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। Groundnut मूंगफली। तो देखिए जो Groundnut है, मूंगफली है, सबसे पहले हम जानते हैं इसके अदर नेम। अदर नेम मतलब अन्य किन किन नामों से मूंगफली को जाना जाता है। तो इसके अन्य नाम ध्यान से नोटिस करना, समझना, सुनना। पीनट इसको बोला जाता है, पीनट क्या बोला जाता है, पीनट, समझ में आ गया। दूसरा नाम है अर्थनट, अर्थनट भी इसको बोला जाता है। अर्थनट मतलब जमीन के अंदर वाला नट। मनीला नट, मनीला नट इनको बोला जाता है। भाई नोट करते हुए चलना क्योंकि मैं रफ कर दूंगा, हमारे पास स्पेस इतना नहीं है, मूंगफली में हमें काफी ज्यादा पढ़ना है। मंकी नट, मंकी नट इसको बोला जाता है। पिंडा, पिंडा इसको बोला जाता है। गोबर, गोबर इसको बोला जाता है। King, king of oil seed crop इसको बोला जाता है। वनस्पति तेलों का राजा इसको बोला जाता है। तो गाइस ये इतने सारे नाम हैं, सारे के सारे नाम आपको याद होना चाहिए बिल्कुल अच्छे से। सारे नाम एक बार मेरे साथ बोलो। Peanut, peanut, earth nut, Manila nut, monkey nut, pinda, goober and king of oil seed, और भी इसको बोला जाता है। और क्या बोला जाता है, एनर्जी कैप्सूल। क्या बोला जाता है दोस्तों, एनर्जी कैप्सूल इसको बोला जाता है, एनर्जी कैप्सूल। भाई मूंगफली काफी अच्छी है, खाने में भी टेस्टी लगती है, दो प्रकार की मूंगफली होती है, सब कुछ आपको बताया जाएगा। आप कोई से भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो एग्रीकल्चर में, सब में आपके काम आएगा, कुछ यहां से नहीं छूटने वाला। ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर जेट के लेवल से या पर्टिकुलर आईसीआर के लेवल से आपको पढ़ाया जा रहा है। आप आगे कोई सा भी एग्जाम दो, मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चंस कहां-कहां से पूछे गए हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, नोट करते हुए चलना और सेशन को बिल्कुल यार अधिक से अधिक शेयर कर दो। दूसरा CAPTAIN AGRO परिवार को बढ़ाओ यार जल्दी से जल्दी, ठीक है, फटाफट से सब्सक्राइबर को बढ़ाओ, अधिक से अधिक शेयर करो, ठीक है। बात करते हैं Botanical नेम की, तो कमेंट करो फटाफट। Botanical नेम की बात करें तो Botanical नेम क्या है, अरेकिस, अरेकिस हाइपोजिया है। अरेकिस हाइपोजिया कहां से आया है नाम? तो ये नाम आया है ग्रीक भाषा के दो शब्दों से। ग्रीक भाषा के दो शब्द कौन कौन से हैं? पहला शब्द है अरेकिस, दूसरा शब्द है हाइपोजिया। क्लियर है? अरेकिस मतलब क्या होता है समझो, ब्रैकेट में लिख लेना भाई, ग्रीक वर्ड है, ग्रीक। अब देखो अरेकिस का जो मीनिंग होता है वो होता है लेग्यूम। आपको पता है इसकी फैमिली कौन सी है? Leguminosae, Fabaceae. And hypogaea, hypogaea मतलब होता है बिलो, बिलो अर्थ, मतलब जमीन के नीचे। जमीन के नीचे क्या? तो जमीन के नीचे सोइल के अंदर नट या पॉड। भाई मूंगफली में पॉड बनते हैं, नट बनते हैं, इसका जो फल होता है उसको पॉड या नट बोला जाता है। तो इसका मीनिंग I hope आपको समझ में आ गया होगा कि अरेकिस हाइपोजिया का मीनिंग क्या है। क्लियर हो गया? आगे बढ़े, आगे बात करते हैं ओरिजिन, उत्पत्ति कहां से मानी जाती है। चलिए कमेंट कीजिए कहां से मानी जाती है। ऑप्शन आपके पास है, ऑप्शन नंबर ए आपके पास है कोरोना, ऑप्शन नंबर बी आपके पास है इंडिया, ऑप्शन नंबर सी आपके पास है Brazil and option number D आपके पास है USA, United State of America. Comment कीजिए गाइस, फटाफट कमेंट करें। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास? Option number C right answer हो जाएगा ब्राजील। तो आपको याद रखना है ब्राजील। सर कहीं कहीं ऑप्शन में ब्राजील नहीं दिया जाता तो आप वहां पे लगाओगे साउथ अमेरिका, साउथ अमेरिका। भाई नोट करते हुए चलना, नोट करोगे तो आप बाद में पढ़ पाओगे। वीडियो को आप अभी देख लोगे सब समझ में आ जाएगा, सब कुछ ओके है, रेडी है, लेकिन एग्जाम तक कुछ चीजें हैं जो आप भूल जाओगे। लेकिन अगर आप नोट करोगे आप दोबारा पढ़ सकते हो। दोबारा अगर आपने एक दो बार भी पढ़ लिया तो परमानेंट तरीके से आपको याद हो जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं फैमिली। तो भाई फैमिली तो यहां से लेग्यूम मतलब लेग्यूमिनेसी, परिवार कौन सा हो जाएगा? लेग्यूमिनेसी हो जाएगा। फेबेसी, तो बिल्कुल अच्छे से परिवार भी याद रखना, कुल याद रखना। आगे बात करते हैं प्रोटीन परसेंटेज। तो प्रोटीन परसेंटेज में कंफ्यूज होता है स्टूडेंट। देखिए कैसे कंफ्यूज होता है। ऑप्शन नंबर ए आपके पास है 18%, ऑप्शन नंबर बी आपके पास है 26%, ऑप्शन नंबर सी आपके पास है 45% एंड ऑप्शन नंबर डी आपके पास है 35%। चलिए कमेंट कीजिए फटाफट, राइट आंसर कमेंट कीजिए कि प्रोटीन परसेंटेज कितना होता है मूंगफली में। तो प्रोटीन का जो प्रतिशत होता है मूंगफली में वो होता है हमारे पास यहां पर ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा 26%। लेकिन अधिकतर स्टूडेंट क्या लगा देते हैं, 45 लगा देते हैं। लगाने का रीजन क्या है तो समझो, मैं बात करूं ऑयल परसेंटेज तो इसमें ऑयल परसेंटेज होता है 45% और स्टूडेंट हो जाता है कंफ्यूज।
तो कभी-कभी तो ऑयल में तो 26 लगा देता है और प्रोटीन में 45 लगा देता है। भाई ऑयल सीड जो क्रॉप है उनसे ऑयल ही पूछा जाता है मेनली कि कितना परसेंटेज होता है, इसलिए बिल्कुल अच्छे से याद करना, आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं जाना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फ्रूट को क्या बोलते हैं? तो फ्रूट को क्या बोलते हैं, अभी जस्ट मैंने आपको बताया था, नट या पोड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नट या पोड। बात करें विटामिन, तो दोस्तों इसमें विटामिन ई पाया जाता है, इसके अलावा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के अंदर जो विटामिन आते हैं वो पाए जाते हैं, एंड कैल्शियम भी इसमें पाया जाता है। क्लियर हो रहा है, समझते हुए चलना। विटामिन ई पाया जाएगा, कैल्शियम पाया जाएगा और बी, विटामिन बी, ठीक है। पॉलिनेशन की बात करें कि इसमें परागण कौन सा होता है, तो मूंगफली में परागण होता है भाई, सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है, मतलब सेल्फ पॉलिनेशन होता है। हिंदी में बात करें तो स्वपरागण होता है। कौन सा परागण होता है? स्वपरागण, सेल्फ पॉलिनेशन। बिल्कुल अच्छे से समझना है, कुछ भी नहीं छोड़ना है। सेल्फ पॉलिनेशन होता है इसके अंदर। और एक कौन सा प्लांट है, तो ये एसडीपी प्लांट है। एसडीपी का पूरा नाम कमेंट करो फटाफट। एसडीपी मतलब है शॉर्ट डे प्लांट, मतलब अल्प दिवस पादप। और क्या बोलते हैं भाई, सी थ्री प्रकार का प्लांट है, सी थ्री प्लांट है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा अब तक जो भी मैंने आपको बेसिक बेसिक बताया। बहुत कुछ पढ़ेंगे अभी इसमें हम, ठीक है, अभी तो स्टार्टिंग है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं सेलिंग परसेंटेज। सेलिंग परसेंटेज मतलब समझ गए भाई, पोड होता है, फिर अंदर दाने निकलते हैं, छिलते जाओ छिलते जाओ, इधर ढेर लगेगा आपके पास किसका, छिलके का, इधर ढेर लगेगा दानों का। दानों का ढेर इतना सा, छिलकों का ढेर इतना बड़ा। तो छिलके कितने होते हैं, मतलब सेलिंग परसेंटेज कितना होता है, 70 होता है। कितना होता है, 70%। बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा है। आगे बात करते हैं भाई टेस्ट वेट की। टेस्ट वेट मतलब समझ गए, टेस्ट वेट मतलब होता है परीक्षण भार। क्या बोलते हैं, परीक्षण भार। परीक्षण भार क्या होता है, हर वीडियो के अंदर मैं आपको बताता हूं। 1000 दानों का जो वजन होता है, 1000 दानों का जो भार होता है, उसको परीक्षण भार या टेस्ट वेट बोलते हैं। क्लियर हो रहा है गाइस? तो यहां पर इसका टेस्ट वेट आपके पास हो जाएगा, देखो 450 से 500 ग्राम। कहीं किताबों में 500 ग्राम मिलेगा, कहीं किताबों में 450 ग्राम मिलेगा। और कितने दानों का भार, 1000 दानों का भार। समझ में आ रहा है आप लोगों को? यहां पर एक और क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, भाई मैंने आपको सीड इंडेक्स भी बताया था क्या कुछ कि सीड इंडेक्स होता है, बीज सूचांक नाम से भी कुछ होता है। हाँ तो बिल्कुल होता है। सीड इंडेक्स किसको बोलते हैं भाई, जो मोटे अनाज होते हैं उनमें टेस्ट वेट ना लेकर क्या लेते हैं, सीड इंडेक्स लेते हैं। और सीड इंडेक्स के अंदर सिर्फ 100 दाने लिए जाते हैं, 1 2 3 4 5 6 ऐसे 100 तक, और उनका वेट किया जाता है, उसको बोलते हैं सीड इंडेक्स। तो इसमें जो सीड इंडेक्स होता है होता है मात्र 45 ग्राम प्रति 100 दानों का भार।
प्रति सौ दानों का भार। समझ में आ रहा है? एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटना चाहिए, सब समझना चाहिए, ठीक है, सब समझ में आपको आना चाहिए। वीडियो को अगर आप लोगों ने अब तक लाइक नहीं किया है तो यार वीडियो को लाइक कर दो और बिल्कुल अधिक से अधिक शेयर कर दे रहा हूं। सेशन रुकना नहीं चाहिए, एग्रीकल्चर वाले जितने भी स्टूडेंट है सबके पास पहुंचना चाहिए ताकि वो घर बैठे लॉकडाउन में अपनी तैयारी बिल्कुल अच्छे से कर सके। आगे बात करते हैं एरिया एंड डिस्ट्रीब्यूशन, कहां कहां पर क्षेत्रफल है, कहां कहां पर फैला हुआ है, कहां कहां पर इसको उगाया जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम वर्ल्ड की। वर्ल्ड में अगर हम बात करें एरिया की तो सर्वाधिक जो एरिया है मेरे दोस्त वो है इंडिया का। किसका है? इंडिया का। इंडिया की फर्स्ट रैंक है। कौन सी रैंक है? फर्स्ट रैंक है। किसके अंदर? एरिया के अंदर सर्वाधिक यही उगाई जाती है मूंगफली। कितनी? तो करीबन करीबन वर्ल्ड की 40% मूंगफली उगाई जाती है। कितने एरिया में? Approx, approx eight point eight point four million hectare में, 8.4 मिलियन हेक्टेयर में। तो बिल्कुल अच्छे से याद रखना। अब बात करते हैं प्रोडक्शन किसका ज्यादा है भाई? तो प्रोडक्शन ज्यादा है यार कोरोना का। प्रोडक्शन किसका ज्यादा है? कोरोना का ज्यादा है। कोरोना मतलब समझ गए ना, चाइना। आपको वहां पर कोरोना नहीं मिलेगा, वहां पर आपको चाइना ही मिलेगा। इसके बाद आता है इंडिया। तो इंडिया पे प्रोडक्शन की रैंक कौन सी हुई, इस तरीके से क्वेश्चन पुट अप किया जाए तो आप बताओगे रैंक सेकंड हुई सर। कौन सी रैंक हुई? सेकंड रैंक हुई। और अगर आपसे प्रोडक्शन में फर्स्ट रैंक पूछी जाए तो किसकी हुई भाई? चाइना की हुई। किसकी हुई? चाइना की। अब देखो यहां पर थोड़ा सा एक और आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, मूंगफली का जो ओरिजिन है, मूंगफली का ओरिजिन क्या है? ब्राजील है। इंडिया में कौन लाया और कब लाया, ये क्वेश्चन भी आपसे पुटअप किया जाता है। तो इंडिया के अंदर इसको लाए थे जेस्यूट फादर। कौन लाए थे? जेस्यूट फादर लाए थे सोलहवीं शताब्दी में, सिक्सटीन सेंचुरी में। तो यहां इन इंडिया में लिखो भाई, जेस्यूट फादर कब लाए थे? सिक्सटीन सेंचुरी, सोलहवीं शताब्दी में। तो बिल्कुल अच्छे से याद रखना इन फादर को। अब देखो मूंगफली कहां पर सर्वाधिक होती है इंडिया के अंदर, कहां पर होती है भाई? इंडिया में गुजरात के अंदर होती है। तमिलनाडु की प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, सब आपको बताऊंगा। तो यहां पर एक टेबल के जरिए हम समझेंगे कि इंडिया में सर्वाधिक कौन से राज्य में मूंगफली को उगाया जाता है, सर्वाधिक प्रोडक्शन कौन से राज्य में होता है, एंड प्रोडक्टिविटी उत्पादकता किस राज्य की है। ठीक है भाई, हिंदी में इसको उत्पादन, इसको उत्पादकता और इसको क्षेत्रफल। क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल सर्वाधिक गुजरात का है। किसका है? गुजरात का। कितना क्षेत्रफल है? तो क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो करीबन करीबन 20 लाख हेक्टेयर जमीन में गुजरात में मूंगफली को उगाया जाता है। और प्रोडक्शन भी सर्वाधिक किसका ज्यादा है? गुजरात का ज्यादा है। किसका ज्यादा है? गुजरात का ज्यादा है, गुजरात का ज्यादा है। और प्रोडक्टिविटी की बात करें, उत्पादकता बात, उत्पादकता की बात करें तो तमिलनाडु तमिलनाडु इसकी उत्पादकता ज्यादा है। कैसे ज्यादा है? करीबन करीबन 17 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन होता है मूंगफली का तमिलनाडु के अंदर। गुजरात में यार गुजरात में कम होता है, मतलब 11 से 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर ही होता है। आगे बात करें सेकंड रैंक किस स्टेट की आती है, तो ये तो पहली रैंक हो गई। सेकंड रैंक आती है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की आती है। और यहां पर प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन आ जाएगा तमिलनाडु, तमिलनाडु का। एंड जो प्रोडक्टिविटी है वो गुजरात की ज्यादा है। यहां पर किसकी ज्यादा है? गुजरात की। गुजरात में करीबन करीबन भाई आ, एक ये समझ लो 11 से 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन होता है। थर्ड रैंक जो आती है हमारे पास वो आती है कर्नाटका की, कर्नाटका। और यहां पर प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन होता है आंध्र प्रदेश में। शॉर्ट में लिख देता हूं एपी, ठीक है ना, समांतर श्रेणी मत समझ लेना, आंध्र प्रदेश, ठीक है, एपी मतलब आंध्र प्रदेश। और प्रोडक्टिविटी की बात करें तो प्रोडक्टिविटी है पंजाब की, मतलब थर्ड रैंक जो आती है उत्पादकता में वो पंजाब की आती है। फोर्थ रैंक पे बात करते हैं, फोर्थ रैंक है महाराष्ट्र, एमएच मतलब महाराष्ट्र समझना यहाँ पर, मेलिक हाइड्रोजाइड मत समझना। प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन कर्नाटका का ज्यादा है, कर्नाटका का ज्यादा है। और प्रोडक्टिविटी आती है आंध्र प्रदेश की। देखो ये टेबल आपको याद करनी पड़ेगी तब जाके आपको याद होगी, ठीक है। फिफ्थ रैंक की बात करें तो तमिलनाडु का एरिया ज्यादा है, पांचवें नंबर पे तमिलनाडु में इंडिया के अंदर मूंगफली को उगाया जाता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। प्रोडक्शन में बात करें तो प्रोडक्शन यहां पर महाराष्ट्र हो जाएगा एंड प्रोडक्टिविटी हो जाएगी यूपी, तो यूपी फिफ्थ नंबर पे आता है प्रोडक्टिविटी में। क्लियर हो गया गाइस, ये टेबल बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गई, कोई क्वेश्चन तो नहीं है आपका, बिल्कुल अच्छे से समझते हुए चलना। हम पूरा पढ़ेंगे, मूंगफली का कुछ भी बाहर नहीं जाने वाला, सब कुछ इस वीडियो से ही आएगा अगर क्वेश्चन आएगा तो। बस आप इसको बिल्कुल अच्छे से देखना और वीडियो को लाइक करते हुए चलना, अधिक से अधिक शेयर करते हुए चलना। एक बार फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लो भाई, है ना। अगर नोट कर रहे हो, नोट्स बना रहे हो तो ये तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नोट नहीं कर रहे हो तब भी अच्छी बात है, स्क्रीनशॉट ले लो। और स्क्रीनशॉट लेने का मतलब ये नहीं है ले लिया मोबाइल में है फिर भूल गए, पढ़ना यार उसको 5 से 10 दिन के बाद में रिवाइज करना ताकि आपको समझ में आ जाए। बार बार पढ़ोगे, जितना पढ़ोगे उतना ही आपके लिए अच्छा है, ठीक है। और यार हार नहीं माननी, मतलब जीतना है अगर आप लोगों को तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है, जीतना आपके ऊपर निर्भर करता है। मान लिए तो जीत गए, और अगर हमने मान लिया कि हम नहीं कर सकते तो हार गए। मतलब इस सेंटेंस को इस तरीके से बोला जाता है कि मान लिए तो हार गए। मतलब जीतना और हारना आपके ऊपर निर्भर करता है। अगर आपने मान लिया कि मान लिया आपने तो हार गए, और अगर आपने ठान लिया तो आप जीत गए। अब देख लो, आपको ठानना है कि मानना है। एक बार वाक्य फिर से रिपीट करता हूं, काफी ज्यादा काम आएगा आपके। जीतना और हारना सिर्फ और सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। मान लिए तो हार गए और ठान लिए तो जीत गए। तो आपको टेंशन किसी चीज की नहीं करनी, बस आप अपना कर्म करते रहो, पढ़ते रहो। फुल टाइम है, एक ही काम है, पढ़ना पढ़ना और सिर्फ पढ़ना ही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक बार फटाफट से इसका रिवाइज करवा देता हूं, रिवीजन करवा देता हूं इसका। Groundnut मूंगफली, other name peanut, earthnut, manila nut, monkey nut, पिंडा, गूबर, कैप, एनर्जी कैप्सूल। ठीक है, इस तरीके से यहां पर आगे हम बात करें Botanical नेम तो Arachis hypogaea, Greek word, legume and below earth, जमीन के नीचे पॉड बनेंगे। ओरिजिन हो जाएगा ब्राजील, साउथ अमेरिका। इंडिया में जेस्यूट फादर सिक्सटीन सेंचुरी में इसको लाए थे। फैमिली हो जाएगी लेग्यूमिनेसी, फेबेसी, प्रोटीन 26%, ऑयल 45%, फ्रूट को नट या पॉड बोलते हैं। विटामिन ई, कैल्शियम पाया जाता है एंड विटामिन बी भी इसमें पाया जाता है। पॉलिनेशन सेल्फ पॉलिनेशन होता है। एस डी पी प्लांट है, शॉर्ट डे प्लांट है एंड सी थ्री प्लांट है। सेलिंग परसेंटेज होता है 70%, टेस्ट वेट होता है 450 से 500 ग्राम, मतलब आधा किलो के आसपास, 1000 दानों का भार। सीड इंडेक्स की बात करें तो मात्र 45 ग्राम होता है 100 दानों का भार। एरिया इन डिस्ट्रीब्यूशन तो एरिया इंडिया का ज्यादा है, अप्रोक्स पूरे वर्ल्ड का 40%, 8.4 मिलियन हेक्टेयर जमीन में उगाया जाता है। प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन कोरोना सेकंड रैंक आती है इंडिया की। फिर यहां पर इस टेबल को समझ लेना, पांचों स्टेट, पांचों मतलब एक तरीके से पांचों मैंने पोजीशन आपको यहां पर बता दिए, तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई, नोट कर लिया, रफ कर दूं मैं इसको, ठीक है गाइज। आप बिल्कुल यार, और मुझे सपोर्ट जरूर करते रहे यार, मैं सपोर्ट के लिए बोलता हूं आपसे हर वीडियो के अंदर, बट आप सपोर्ट नहीं करते। सपोर्ट का मतलब है कि वीडियो को आपको शेयर करना है, लाइक करना है। इसके अलावा गूगल पे की आईडी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप गूगल पे किया करो यार थोड़ी सी हेल्प के लिए, ताकि मुझे सपोर्ट मिल सके आप लोगों का। दस रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये। स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है कि सर कैसे करें, तो अगर आप नॉर्मल सर्च बार पे सर्च करोगे मेरी गूगल पे आईडी को तो वहां पर आपको कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए आप नीचे तीन ऑप्शन दिखते हैं आपको, ट्रांजैक्शन ऑप्शन आपको दिखेगा वहां पर, मनी ट्रांसफर, उसमें जाना है, वहां पर आपको मेरी आईडी डालनी है, लव प्रकाश गोमे ओके HDFC बैंक। जैसे आप वहां पे डालोगे तो मेरा नाम वहां पर आ जाएगा, आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। एक गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए कि हो सकता है आने वाले एक या दो दिन के अंदर आपकी केमिस्ट्री की क्लास लगा दी जाए, लेकिन केमिस्ट्री की क्लास गाइस तभी लगेगी तब आप मुझे सपोर्ट करोगे, क्योंकि यहाँ तो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ कोई बात नहीं, बट सामने जो टीचर आपको पढ़ाएगा उसको तो पैसा चाहिए, और अगर आप पैसा दोगे तो आपकी क्लास लगेगी और पैसा नहीं दोगे तो क्लास नहीं लगेगी। इसीलिए सपोर्ट करते रहे, बने रहिए बिल्कुल अच्छे से।
आगे बात करते हैं हम यहाँ पर और कौन कौन से क्वेश्चन पुट अप किए जाते हैं। देखो इसकी जो खली होती है, एक क्वेश्चन पूछा गया है कि सर्वाधिक किसकी खली में नाइट्रोजन परसेंट पाया जाता है, तो सर्वाधिक मूंगफली की खली में पाया जाता है। कितना? 7.4% के आसपास, मतलब एनिमल केक जो आता है, ठीक है, एनिमल फीड केक, यहां पर लिखते हैं एनिमल, नोट करते हुए चलना, एनिमल फीड ऑयल केक, इसमें नाइट्रोजन परसेंट आपसे पूछा जाता है। तो इसमें नाइट्रोजन परसेंट जो है seven point seven point eight percent इसमें नाइट्रोजन पाया जाता है। कितना पाया जाता है? 7.8%। यहां पर बात करूं P two O five phosphorus की तो 1.5% पाया जाता है। एंड मैं यहां पर बात करूं के टू ओ पोटास की तो ये भी 1.5% पाया जाता है। स्टार लगा लेना, नोट कर लेना। अब यहां पर हम बात करते हैं कि मूंगफली को इंडिया में किस लिए उगाया जाता है, या फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है आईसीआर में, सर्वाधिक इंडिया के अंदर भारतवासी कौन सा तेल खाते हैं? अधिकतर स्टूडेंट वहां पर लगा देते हैं सोयाबीन, ग्लाइसिन मैक्स लगा देते हैं, जो गलत आंसर है। राइट आंसर क्या है? अरेकिस हाइपोजिया। मतलब किस तरीके से क्वेश्चन पुटअप होता है, देखो समझो, नोट कर लेना आप यहां पर। अगर हम बात करें वर्ल्ड की, तो मेरे दोस्त वर्ल्ड में तो जो सर्वाधिक तेल खाया जाता है वो ग्लाइसिन मैक्स का खाया जाता है, सोयाबीन। लेकिन अगर मैं बात करूं इंडिया की, इंडिया की तो इंडिया में जो सर्वाधिक तेल खाया जाता है वो Groundnut का खाया जाता है, मूंगफली का खाया जाता है। किस लिए कितना कितना उगाया जाता है इस चीज को समझे आप। अगर मैं बात करूं ऑयल के लिए, भाई ऑयल ठीक है, तो 80% मूंगफली का जो उपयोग है वो तेल बनाने में किया जाता है। कितना उपयोग? 80%। बात करें सीड, तो सीड के लिए 12% मूंगफली को काम में लिया जाता है। एंड आगे हम बात करें खाने के लिए, नॉर्मल खाने के लिए देखा है भाई आप लोगों ने, स्टेशन पे, बस स्टॉप पे मूंगफली मूंगफली मूंगफली, ठीक है, कहीं पे भी फिर आप मूंगफली खाते हो, तो उस तरीके से जो काम में लिया जाता है मूंगफली को करीबन करीबन 6% काम में लिया जाता है। कितना काम में लिया जाता है? 6%। इसके अलावा हम यहाँ पर बात करें निर्यात के लिए, मतलब निर्यात कितना किया जाता है, तो इसको इंपोर्ट किया जाता है करीबन करीबन 1%। इस तरीके से आपके पास टोटल अप्रोक्स 99 या 100% के आपके पास यहाँ पर हो जाएगा। तो डेटा मोस्ट इंपोर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन आपसे आगे एग्जाम में पूछे जाएंगे। आप कोई से भी एग्जाम की तैयारी करोगे आगे एग्रीकल्चर में, तो वहां पर आपसे क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, इसीलिए आप समझते हुए चलना, नोट करते हुए चलना। हम एक बार पढ़ेंगे लेकिन ऐसा पढ़ेंगे कि हमें सब कुछ याद हो, मतलब सब कुछ याद हो, एक भी क्वेश्चन हमारा नहीं छूटना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अब आगे हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन के लिए मुझे पूरा बोर्ड चाहिए तो मैं इसको रफ कर देता हूं, ठीक है, नोट कर लिया, स्क्रीनशॉट ले लो भाई फटाफट।
तो क्लासिफिकेशन मूंगफली का दो तरीके से किया हुआ है। दो तरीके से क्लासिफिकेशन मतलब है दो प्रकार की मूंगफली आपको देखने को मिलेगी। एक तो आपको मिलेगी बंच टाइप। बंच मतलब क्या होता है? गुच्छा, जो गुच्छे में मूंगफलियां। और एक होती है स्प्रेडिंग टाइप, मतलब फैलने वाली, जमीन में इधर उधर इधर उधर फैलेगी और मूंगफलियां बनेगी। तो दो तरीके की वेराइटीज होती है, समझना। Classification of groundnut, classification of groundnut या पीनट। तो भाई दो तरीके का क्लासिफिकेशन है, ये लो। एक तो हमारे पास आता है यहां पर बंच टाइप, बंच टाइप, इसको इरेक्ट टाइप भी बोलते हैं, इरेक्ट टाइप, या इसको हिंदी में गुच्छे गुच्छेदार, क्या बोलते हैं? गुच्छेदार। दूसरा, दूसरी मूंगफली हमारे पास आती है यहां पर स्प्रेडिंग टाइप, इसको टेलरिंग टाइप भी बोलते हैं, या इसको हिंदी में फैलने, फैलने वाली। दोनों में डिफरेंस क्या है समझ लो भाई, पौधा बना देता हूं मैं ताकि आपको समझ में आ जाए, प्लांट से समझ में आ जाएगा। बंच टाइप की अगर मैं बात करूं जमीन के ऊपर के प्लांट की, तो जमीन के ऊपर का प्लांट इस तरीके से गुच्छे में बनेगा, समझ गए। इससे जो मूंगफलियां बनेगी इस तरीके से बनेगी, इस तरीके से जमीन में मूंगफली बनेगी। मैं बात करूं इधर स्प्रेडिंग टाइप, तो इसका जो प्लांट होगा वो स्प्रेडिंग टाइप होगा, ठीक है। अब मूंगफलियां कैसे बनेगी, यहां बन रही, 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 तो ये क्या हो गया, फैल रही है और यहाँ पर प्रॉपर बंच है, बंच टाइप है। ऊपर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ बंच है और यहाँ स्प्रेड हो रही है, फैल रही है, तो दोनों में डिफरेंस होता है। बात करते हैं भाई और क्या क्या डिफरेंस होता है, तो डिफरेंस नोट करना, इसीलिए मैंने आपको यहाँ पर टेबुलर फॉर्म में आपको समझा रहा हूं। इसके Botanical नेम की बात करें तो इसका Botanical नेम होता है अरेकिस हाइपोजिया। शॉर्ट में लिख देता हूं अरेकिस हाइपोजिया, समझ में आ रहा है? एच मतलब अरेकिस हाइपोजिया, और वेराइटी या सब वेराइटी जो होगी वो फेस्टिगाटा होगी, फेस्टिगाटा। हिंदी वाले टेंशन ना ले, हिंदी में भी लिखेंगे फेस्टिगाटा। समझ में आ गया? यहां पर अगर हम बात करें इसके Botanical नेम की, तो इसका Botanical नेम यहां पर होता है Arachis hypogaea procumbens, Arachis hypogaea procumbens, pro procumbens, pro procumbens. ये क्या हो गई, इसकी वेराइटी हो गई। तो दोनों के Botanical नेम भाई अलग अलग हो गए, बिल्कुल अच्छे से याद रखना। अब देखो और क्या क्या डिफरेंस होता है, तो और डिफरेंस होता है ये शॉर्ट ड्यूरेशन है, शॉर्ट ड्यूरेशन मतलब कम दिनों में पककर तैयार हो जाती है। कितने कम दिनों में पककर तैयार हो जाती है? तो 95 से लेकर 105 दिनों में ये पककर तैयार हो जाती है। इसकी बात करें तो ए लॉन्ग ड्यूरेशन है, एल डी, एल डी मतलब लॉन्ग ड्यूरेशन, और करीबन करीबन 100 से 120 दिन में ये पककर तैयार होती है। ये फ्री फ्रॉम डोरमेंसी है, फ्री फ्रॉम डोरमेंसी मतलब इसमें सुसुप्ता अवस्था नहीं पाई जाती, सुसुप्ता अवस्था नहीं पाई जाती, और इसमें सुसुप्ता अवस्था पाई जाती है टू मंथ की। टू मंथ तक ये डोरमेंसी में रहता है, मतलब कुछ नहीं कर सकता है, उग नहीं सकता, ठीक है, तो टू मंथ तक होगी। दूसरा हम यहां पर बात करें, इसमें हाई जर्मिनेशन होता है, हाई जर्मिनेशन परसेंटेज मतलब कितना जर्मिनेशन परसेंटेज होता है, तो करीबन करीबन 90 से 95% जर्मिनेशन परसेंटेज पाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि अरेकिस, हाइपोजिया, इरेक्ट टाइप या फेस्टिगाटा में जर्मिनेशन परसेंट कितना होता है, तो 90 से 95% होता है। इधर हम बात करें जर्मिनेशन परसेंटेज की, तो इधर हमारे पास होता है 80 से लेकर 85%। समझ में आ गया, मतलब इसका जर्मिनेशन परसेंटेज कम होता है। तो दोनों के अंदर ये मेजर डिफरेंस है, आप इनको बिल्कुल अच्छे से समझना, नोट करते हुए चलना। I hope आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। तो गाइज आगे बढ़े हम, ठीक है, आगे बढ़ते हैं और आगे हम यहाँ पर देखेंगे climate, seed rate, yield, insect, disease, बहुत सारे पॉइंट है अभी नोट कर लेना भाई सभी स्टूडेंट। आगे बात करते हैं क्लाइमेट की। चलिए कमेंट कीजिए किस प्रकार का क्लाइमेट मूंगफली को चाहिए, मतलब सूटेबल क्लाइमेट क्या होगा मूंगफली के लिए, climate, temperature, water requirement, comment करो भाई जल्दी से जल्दी। बात करते हैं हम यहां पर क्लाइमेट की। क्लाइमेट, जलवायु कैसी चाहिए, तो इसके लिए जलवायु चाहिए ट्रॉपिकल जलवायु। कैसी जलवायु चाहिए? ट्रॉपिकल जलवायु चाहिए, tropical climate and warm season होना चाहिए, मतलब वार्म सीजन में ये अच्छी ग्रोथ होती है इसकी। क्लियर? आगे बात करें यहां पर हम वाटर रिक्वायरमेंट। वाटर रिक्वायरमेंट मतलब जल मांग, तो 500 से लेकर 700 मिलीमीटर इसकी वाटर रिक्वायरमेंट होती है। टेम्परेचर की बात करें तो जर्मिनेशन के लिए तो अलग है, जर्मिनेशन मतलब अंकुरण, और ग्रोथ, ग्रोथ के लिए अलग है, एंड पॉड फॉर्मेशन मतलब पकते समय, पॉड फॉर्मेशन, इनके लिए अलग है। जर्मिनेशन के लिए टेम्परेचर की बात करें तो 25 से 27 डिग्री सेल्सियस, 25 से 27 डिग्री सेल्सियस, और यहाँ पर ग्रोथ के लिए चाहिए 26 से 32 डिग्री सेल्सियस, और यहाँ पर पॉड फॉर्मेशन पे मतलब पकते समय चाहिए 32 से 36 डिग्री सेल्सियस। इसका क्या हो गया, टेम्परेचर हो गया। तो टेम्परेचर बिल्कुल अच्छे से याद रखना गाइस, आई होप आप सभी को समझ में आ रहा होगा। बात करते हैं सोइल की, किसके लिए मृदा कैसी चाहिए। तो मृदा यार एक तो जल निकास होना चाहिए उसमें, मतलब, वाटर ड्रेनेज। आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि जो एक्स्ट्रा जल खेत के अंदर भर जाता है वो निकलना चाहिए, उसका रास्ता होना चाहिए, ठीक है। तो ठीक है, तो अच्छी जल निकास वाली मृदा चाहिए, sandy loam soil, sandy loam soil चाहिए। यहां पर पीएच आपसे पूछा जाता है, तो पीएच की बात करें तो पीएच 6.0 से लेकर 7.5 में ये आराम से उग जाएगी, बढ़िया तरीके से इसकी ग्रोथ हो जाएगी। डेप्थ आप लोगों से पूछी जाती है कि कितनी डेप्थ पर हमें इसकी बुआई करनी चाहिए, तो 5 सेंटीमीटर पे, ठीक है। आगे बात करेंगे हम वहां पे, उससे पहले हम देखेंगे सीड रेट, बीज दर कितनी लेनी है। गाइस बिल्कुल अच्छे से नोट करते हुए चलना। सीड रेट तो बीज दर यार दोनों के अलग अलग लेंगे भाई। एक तो होती है बंच टाइप फेस्टिगाटा बंच टाइप, उसके लिए जो बीज दर लेंगे हम वो लेंगे करीबन करीबन 80 से 100 केजी प्रति हेक्टेयर, 80 से 100 केजी प्रति हेक्टेयर। और जो स्पेसिंग रखते हैं, स्पेसिंग रखते हैं मतलब आर इंटू पी क्या रखते हैं, 30 इंटू दस रखते हैं, मतलब रो टू रो तो कितना डिस्टेंस होगा 30 मीटर, 30 सेंटीमीटर का, और प्लांट टू प्लांट कितना होगा 10 सेंटीमीटर का, सेंटीमीटर में है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। आगे हम बात करें स्प्रेडिंग टाइप, मतलब फैलने वाली प्रोकुम्बेंस, इसके लिए जो बीज दर लेंगे वो लेंगे 60 से 80 केजी प्रति हेक्टेयर, और स्पेसिंग इसमें ज्यादा रखेंगे, आर इंटू पी इसमें ज्यादा रखेंगे, कितनी रखेंगे 45 इंटू दस रखेंगे। क्लियर है गाइस, समझ में आ रहा है? 45 इंटू पंद्रह, सॉरी इसमें भी बढ़ाएंगे यहाँ पर 45 इंटू पंद्रह, इसमें करीबन करीबन 3,33,000 पौधों के आसपास लगेंगे, इसमें 2,22,000 पौधों के आसपास लगेंगे, आप कैलकुलेशन करना निकल जाएगा, ठीक है। आगे हम बात करते हैं सोविंग, कि सोविंग कब करेंगे, तो सोविंग करेंगे इसी टाइम पे, मतलब अभी कौन सा टाइम है, मई, मई जून के टाइम पे हमें क्या करनी है, सोविंग करनी है, मई टू जून, मतलब जब पहली बारिश हो जाए ना उस बारिश में आप इसकी सोविंग कर सकते हो, मई टू जून। अब यहां पर हम बात करते हैं डेप्थ की, कितनी गहराई में बीज की बुआई करें, तो पांच सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर डेप्थ, ठीक है ना, इससे ज्यादा आपको डेप्थ नहीं रखनी। अब जब हम बीज की बुआई करेंगे तो बीज की बुआई करने से पहले थोड़ा सा हमें ध्यान रखना पड़ेगा, मतलब अगर हम डायरेक्ट ऐसे सोविंग कर देंगे तो आगे जब फसल उगेगी तो उसमें हमारे इंसेक्ट लगेंगे, डिजीज लगेगी, तो इनसे बचने के लिए हम क्या करेंगे, बीजोपचार करेंगे, मतलब सीड को ट्रीटमेंट करेंगे, सीड ट्रीटमेंट करेंगे। तो किस किस से करेंगे, तो समझना गाइज, सीड ट्रीटमेंट, सीड ट्रीटमेंट। और जो सीड ट्रीटमेंट करेंगे वो एफ आई आर से करेंगे। एफ आई आर मतलब क्या होता है भाई? फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। थाने वाली रिपोर्ट की बात नहीं कर रहा मैं, बात कर रहा हूं फंगीसाइड, इंसेक्टिसाइड, राइजोबियम। समझ में आ गया? फंगीसाइड कवकनाशी, इंसेक्टिसाइड क्या होता है? कीटाणुनाशी, कीटनाशी, और राइजोबियम राइजोबियम। फंगीसाइड की बात करें तो फंगीसाइड में क्या ले सकते हैं? तो फंगीसाइड में आप बाविस्टीन ले सकते हैं। बाविस्टीन के अलावा आप ट्राइकोडर्मा ले सकते हैं। ट्राइकोडर्मा के अलावा आप मेनकोजेब ले सकते हैं। मेनकोजेब ये सब कुछ कितना लेना है? दो से तीन ग्राम प्रति केजी के हिसाब से आपको बीज को ट्रीट करना है। इंसेक्टिसाइड के लिए क्या लेना है? तो इंसेक्टिसाइड के लिए लेंगे क्लोरोफाइरिफोस, क्लोरोफाइरिफोस लेंगे 450 एम एल, ठीक है। एंड यहां पर बात करें राइजोबियम के लिए तो राइजोबियम जपोनिका आती है, ठीक है, राइजोबियम जेपोनिका ये आपको लेना है। इससे हम क्या करेंगे? बीज उपचार करेंगे ताकि हमारी फसल के अंदर फफूंद जनित रोग ना लगे, कीटाणु कीटाणु ना लगे एंड राइजोबियम भी, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको एफ आई आर से ट्रीटमेंट करना है बीज को। इसको उल्टा सीधा मत कर देना, ऐसा मत कर देना आर आई एफ या I R F, ठीक है, एफ आई आर ही आपको याद रखना है। आगे हम यहाँ पर बात करते हैं, अब देखो इन सब का प्रयोग कब करना है। इसके अलावा हाँ थोड़ा सा मतलब देखो कभी कभी क्या होता है, एक फार्मर वाली बात आपको बताता हूं, इनसे तो आप करोगे इसे बीज उपचार, लेकिन जब फार्मर बुआई करता है तो वहां पे रियल में होता क्या है, थ्योरेटिकल बिल्कुल अलग होता है और प्रैक्टिकली बिल्कुल अलग होता है। वहां पर कंडीशन क्या होती है, जब भी फार्मर बीज की बुआई करता है तो जो कौवा होता है, क्रो, वो क्या करता है, अपनी नजरें जमाए रखता है। ये कौवा चतुर होता है, आप सबको पता है। बीज जहां जमीन में रहेगा तो कभी-कभी कौवे आके क्या करते हैं, उस बीज को निकाल के खा लेते हैं। खाने से क्या होगा, पूरे पौधे नहीं उग पाएंगे, प्रोडक्शन कम होगा आगे जाकर। तो इसके लिए क्या करें, तो इसके लिए एक सलाह देता हूं कि फार्मर करते हैं अक्सर, मतलब जो बीज होता है उसको आप केरोसिन से ट्रीट करें। किससे ट्रीट करें? केरोसिन से। अगर आपने केरोसिन, केरोसिन डालते हो ना सभी, मिट्टी का तेल, अगर उससे आपने उसको ट्रीट किया है तो फिर क्रो नहीं खाएगा, क्योंकि केरोसिन का तेल कड़वा लगता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। आगे बात करते हैं फर्टिलाइजर की। भाई समझ में आ रहा है आप लोगों को, नोट करते हुए चलना। फर्टिलाइजर, चलिए कमेंट कीजिए फर्टिलाइजर में क्या क्या डालेंगे। फर्टिलाइजर में सर हम डालेंगे एनपीके डालेंगे एंड जिप्सम भी डालेंगे, कितना कितना डालेंगे तो कमेंट करो यार फटाफट, जल्दी से जल्दी कमेंट करो, ठीक है। आप कमेंट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो यार? कंटिन्यू कमेंट करते रहो यार, बिल्कुल कंटिन्यू, और वीडियो को शेयर करते रहो फटाफट। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दो अभी कभी जल्दी से जल्दी, ठीक है। आगे हम बात करते हैं फर्टिलाइजर की।
फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर में एन पी के कितना कितना, तो नाइट्रोजन तो डालेंगे 15 केजी, फॉस्फोरस डालेंगे 40 केजी एंड पोटाश डालेंगे 60 केजी प्रति हेक्टेयर बस। और क्या डालेंगे? और जिप्सम डालेंगे। जिप्सम का फॉर्मूला कमेंट करो फटाफट, जल्दी कमेंट करो। जिप्सम कितना डालेंगे? 250 केजी प्रति हेक्टेयर। क्लियर? 250 केजी प्रति हेक्टेयर। फॉर्मूला कमेंट नहीं किया आप लोगों ने अब तक। C A S O four dot two H two O क्या होता है? C A S O four dot two H two O gypsum का क्या होता है? फॉर्मूला होता है। तो यह हो गए हमारे पास फर्टिलाइजर डोज। आगे बात करते हैं वीड कंट्रोल। भाई खरपतवार तो उगेंगे, खरपतवार उगेंगे ही उगेंगे, नहीं मानते हैं। तो वीड कंट्रोल के लिए क्या लेंगे? खरपतवार नियंत्रण के लिए बेसालिन लेंगे, बेसालिन या टॉक ई, टॉक ई ट्वेंटी फाइव, इसको क्या बोलते हैं? नाइट्रोफेन बोलते हैं, नाइट्रोफेन। इसका उपयोग हमें करना है। ये प्री इमरजेंस है, प्री इमरजेंस मतलब समझ गए, अंकुरण से पूर्व, जर्मिनेशन से पहले, प्री इमरजेंस, अंकुरण से पहले हमें इसका उपयोग करना है। इसके अलावा देखो, हम्म, खरपतवार के लिए सोयाबीन में क्या क्या लेते हैं? परस्यूट लेते हैं। परस्यूट क्या? इमाजिथापिर। इमाजिथापिर को क्या बोलते हैं? परस्यूट बोलते हैं। भाई मार्केट में फार्मर परस्यूट ही जानता है, इमाजिथापिर को कोई नहीं जानता। तो इमाजिथापिर लेंगे, इमाजेथापिर, इसको क्या बोलते हैं? परस्यूट बोलते हैं, परस्यूट नाम से मिलेगी। और जो ये परस्यूट है, ये आपको लेना है टेन परसेंट एस सी वाला, टेन परसेंट एस सी वाला, और कितना? 200 ग्राम प्रति हेक्टेयर आपको इसका प्रयोग करना है। तो जिससे क्या होंगे? खरपतवार नियंत्रण हो जाएंगे, मतलब वीड नहीं उगेंगे। फादर ऑफ वीड कौन? जेथ्रोटुल। खरपतवार कौन? अनवांटेड प्लांट, जो बिना उगाए उग जाते हैं, बिना कार्ड के आ जाते हैं शादी में, ठीक है। इनको हम क्या बोलते हैं? वीड्स बोलते हैं, खरपतवार बोलते हैं। काफी ज्यादा खतरनाक होते हैं। जब भी ये खाद हम डालेंगे मूंगफली के लिए, ये होते हैं डॉन, ये पहले आके उसको ले लेते हैं, जिसको इसे प्रोडक्शन में, मतलब एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि खरपतवार से करीबन करीबन कितनी हानि होती है फार्मर को, तो 35% हानि होती है। क्योंकि यार ये जो है ना, ये ताकतवर होते हैं, जैसे गुंडे होते हैं, मतलब ये क्या करते हैं, लड़ते हैं। कोई भी फर्टिलाइजर आएगा, इरिगेशन करेंगे तो सबसे पहले ये कि हम लेंगे, हम लेंगे, बेचारा पौधा देखते रह जाता है, ठीक है ना। इसीलिए इनको नष्ट करना जरूरी है, ताकि पूरा जो भी हम जो भी खिलाए पिलाए फसल को मिले, हमारी फसल का प्रोडक्शन बिल्कुल अच्छे से हो पाए। इसीलिए हम क्या करेंगे, खरपतवार को नष्ट करेंगे। इंटरकल्चर ऑपरेशन, ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, निराई कुड़ाई वगैरह से भी खरपतवार को नष्ट करते हैं। खरपतवार मैंने एक बार आपको पढ़ाया हुआ है वीड, लेकिन एक बार बिल्कुल ट्रिकली तरीके से पढ़ेंगे ताकि आपको सब याद हो जाए। आगे बढ़ते हैं, अब देखो इसमें क्या होता है, कैल्शियम की कमी हो जाती है। किसकी कमी हो जाती है मूंगफली में? कैल्शियम की कमी। और जैसे ही कैल्शियम की कमी हुई तो पॉड तो बनेगा और पॉड के अंदर दाने नहीं होंगे, पॉड के अंदर दाने नहीं बनेंगे और पॉड के अंदर दाने नहीं बनेंगे, इसको बोलते हैं पॉपिंग। क्या बोलते हैं गाइज? पॉपिंग बोलते हैं। आपसे पूछा जाता है कि पॉपिंग किसको कहा जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा कि कैल्शियम की कमी से मूंगफली में दाने नहीं बनना पॉपिंग कहलाता है। क्लियर हो गया। इसके ट्रीटमेंट के लिए, इसके ट्रीट के लिए क्या करें कि दाने बने, तो यार जिप्सम इसीलिए डलवाया था आपसे, ठीक है ना। 250 केजी प्रति हेक्टेयर जिप्सम किस लिए डलवाया था? ताकि ये चीज ना हो, कैल्शियम की कमी ना हो, क्योंकि इसमें क्या होता है, देखो यहां पर नोटिस करो, कैल्शियम सल्फेट, कैल्शियम सल्फेट, इसलिए फॉर्मूला भी याद रखना C A S O four dot two H two O. समझ में आ रहा है आप सभी को? आप सभी बिल्कुल सेशन को अधिक से अधिक शेयर करते रहे। कब यूज करें तो यार आप इसका यूज कर लो बुआई के 30 दिन बाद, बुआई के 30 दिन बाद आप इसका यूज कर लो। आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं अर्थिंग अब भी की जाती है। अर्थिंग अब जैसे गन्ने में करते हैं ना मिट्टी चढ़ाना, ऐसे इसमें भी मिट्टी, मिट्टी चढ़ाई जाती है। कब चढ़ाई जाती है क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, तो लिख लो भाई फटाफट, 35 दिन बाद। कितने दिन बाद? 35 से 40 दिन बाद मिट्टी चढ़ाई जाती है इसमें, अर्थिंग अप। लिख लेना भाई, नोट कर लेना, नोट्स बनाते हुए चलना यार, नोट्स इंपॉर्टेंट है भाई। देखो यहां पर मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूं, मतलब मेरा पूरा 100% दे रहा हूं, आपको भी आपका 100% CAPTAIN AGRO को देना है। मतलब CAPTAIN AGRO को जल्दी से जल्दी आपको बड़ा बनाना है। अभी हमारा परिवार काफी छोटा है, 70,000 लोगों का परिवार है, इसको जल्दी से जल्दी 1 लाख तक पहुंचाए, ये सब कुछ डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो गाइज आप बिल्कुल शेयर करते रहे वीडियो को, यहाँ पर मेरा आपको पूरा 100% सपोर्ट है, पूरा बिल्कुल अच्छे से आपको पढ़ाया जाएगा। बस आपका भी मुझे सपोर्ट होना चाहिए कि आप हर वीडियो को, आपका हर एक एक स्टूडेंट से बात कर रहा हूं मैं, हर एक एक स्टूडेंट से बात कर रहा हूं, आप सभी का फर्ज बनता है कि आप वीडियो को फेसबुक पर शेयर करें। ये प्लेटफॉर्म किस लिए बने हुए हैं? ताकि हम हमारी नॉलेज को शेयर कर सके, ज्ञान बांटने से बढ़ता है। तो गाइज आप वीडियो को कंटिन्यू शेयर करते रहे, व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप सब पे शेयर करें, ठीक है गाइज, समझ में आ रहा है आप लोगों को? आगे बात करते हैं हम यहाँ पर वेराइटीज, जिसमें आपको सबसे ज्यादा दिक्कत आती है कि सर वेराइटीज कैसे याद करें। वेराइटीज तो हम बिल्कुल किसी चीज की टेंशन नहीं लेंगे, सब याद करेंगे, कौन सी वेराइटीज पूछी जाती है इनकी भी हम बात करेंगे। बंच टाइप की बात करते हैं सबसे पहले। बंच टाइप, भाई वेराइटीज भी अलग-अलग देखनी पड़ेगी। बंच टाइप मतलब समझ गए, गुच्छेदार। और गुच्छेदार जो होती है इसका टेस्ट वेट 450 ग्राम होता है, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया I hope. इसकी वेराइटीज आती है जे एल ट्वेंटी फोर, कौन सी आती है? जे एल ट्वेंटी फोर। तो सबसे पहले मेरे साथ बोलो तीन चार बार, J L twenty four, J L twenty four, J L twenty four. ये किसकी वैरायटी हो गई हमारे पास यहाँ पर? मूंगफली। भाई जेल में क्या होता है, बहुत सारे पब्लिक होती है, सलाखों के पीछे रहते हैं, तो सेम ऐसा ही मूंगफली में भी होता है, नीचे जड़ों को आप देखोगे तो। तो जे एल ट्वेंटी फोर आपको इस तरीके से याद रखना है। इसके अलावा भाई जी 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 टू, ठीक है ना भाई, दादी माँ को क्या बोलते हैं गांव में, जी जी टू बोलते हैं, तो आपको जी जी टू से आपको याद रखना है। इसके अलावा ए के, भाई गन देखी होगी आपने, ए के ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर, तो ए के ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर आपको याद रखना है। इसके अलावा आपकी क्लास की ज्योति आप याद रखना, ज्योति याद रखना, और टी थर्टी टू भी आप याद रखना, ये मिशन था, ठीक है। T thirty two and T M V seventy nine, T M V seventy nine आपको, सॉरी सेवन नाइन, ये अलग अलग किस्में हैं यार, सेवन नाइन। इसके अलावा R G, R G, R G एक सौ इकतालीस हैं और आर जी तीन सौ बयासी हैं, ठीक है। आगे हम बात करें यहाँ पर कौशल, कौशल हैं एंड फिजापुर वन है। तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट वेराइटीज है, आप इनको याद रखें। जी जी जे एल ट्वेंटी फोर याद रखें, जी जी टू याद रखें, ए के वाली याद रखें, ज्योति याद रखें, टी थर्टी टू याद रखें। ज्यादा क्वेश्चन आपसे नहीं पूछी जाती, अधिकतर क्वेश्चन आपका इन्हीं किस्मों से पुटअप किया जाता है। आगे बात करते हैं स्प्रेडिंग टाइप। स्प्रेडिंग टाइप मतलब फैलने वाली, तो फैलने वाली जो किस्में है हमारे पास वो आती है आर एस वन। आपने मूंगफली खाई होगी, मूंगफली का, किसी मूंगफली का हल्का गुलाबी रंग होता है, हल्का गुलाबी, तो इसी का होता है वो। आर एस वन है and R S B eighty seven है, एम थर्टीन है, चंद्रा, ठीक है ना, चंद्रा याद है भाई सभी को, चित्रा भी याद रखना चंद्रा से, चित्रा, चंद्रा, चित्रा एंड चित्रा को और भाई क्या बोलते हैं, मार्टेन भी बोलते हैं, एम ए टेन। इसके अलावा अंबर है, अंबर है एंड गिरनार, गिरनार, और जैसे वहां पे जी जी टू याद रखा था, ऐसे आपको जी जी ट्वेंटी याद रखना है। क्लियर? तो गाइस ये हमारी वेराइटीज हैं, बिल्कुल अच्छे से याद करना, दो चार बार आपको रजिस्टर में लिखनी पड़े, बार बार लिखनी पड़े, लेकिन याद जरूर कर लेना। याद होना भाई मेन, हमारा जो मेन मोटिव है वो क्या है कि सर जो भी हमें पढ़ा रहे हैं सब हमें याद करना है, हमारा यही मकसद है। याद कर लोगे तो आगे बढ़ जाओगे, मतलब आपका एग्जाम बिल्कुल अच्छे से पास कर लोगे आप। कोई एग्जाम हार्ड वार्ड नहीं होता, अगर आप अच्छे से पढ़ाई करो, अच्छे से लगन से मेहनत करो तो एग्जाम कुछ नहीं होता, सारे क्वेश्चन आप कर सकते हो बिल्कुल अच्छे से। जेट वाले 40 में से 40, आईसीआर वाले 50 में से 50 एंड बीएचयू वाले 50 में से 50 पूरे क्वेश्चन सही कर सकते हैं। बस ये सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड करता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था अभी एक सेंटेंस के जरिए कि जीतना और हारना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। मान लिए तो हार गए और ठान लिए तो जीत गए, और आपको ठानना है, आपको मानना नहीं है, आपको ठानना है कि हम ठान लिए हैं, हम बीएचयू में सिलेक्शन लेके रहेंगे, हम आईसीआर में सिलेक्शन लेके रहेंगे, हम जेट में सिलेक्शन लेके रहेंगे। तो सब कुछ आपके ऊपर निर्भर करता है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या मानते हो और क्या ठानते हो। आगे बढ़ते हैं, आगे हम बात करते हैं यहाँ पर, अब हमारे बस गिने चुने टॉपिक बचे हुए हैं इसके अंदर, मतलब इरिगेशन हमारे पास है, डिजीज है, इंसेक्ट है, और एक दो पॉइंट है जो मैं आपको नोट करवा दूंगा। बस आप बिल्कुल वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करते रहिए। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए फटाफट, बिल्कुल अधिक से अधिक यार परिवार को एक लाख तक पहुंचाओ आप जल्दी से जल्दी CAPTAIN AGRO को। इरिगेशन की बात कर लेते हैं। इरिगेशन, इरिगेशन क्या होती है? सिंचाई होती है सर। और इरिगेशन में वाटर रिक्वायरमेंट आता है, और वाटर रिक्वायरमेंट होती है 500 से 700 मिलीमीटर, किसकी? Groundnut की होती है। यहां पर हम बात करें पहली इरिगेशन कब करेंगे, फर्स्ट, भाई शॉर्ट में लिखूंगा मैं सब कुछ क्योंकि टाइम बचेगा। फर्स्ट इरिगेशन आप लोगों को करनी है फ्लावरिंग स्टेज पे, जब फूल आ जाए, flowering stage. And second irrigation कब करनी है, तो सेकंड इरिगेशन आप लोगों को करनी है यहां पर पेगिंग, पेगिंग स्टेज। पेगिंग स्टेज मतलब क्या होती है, सुइयां बनने लग जाती है। एंड थर्ड, सुइयां मतलब समझ के यार नीचे पोड बनने लग जाएंगे छोटे छोटे। एंड थर्ड स्टेज आपके पास आती है पॉड फॉर्मेशन। पॉड फॉर्मेशन मतलब नट बनते हुए, पॉड बनते हुए। ये हो गया हमारा इरिगेशन। अब देखो इसमें क्या होता है, देखो एक चीज पाई जाती है, एक विषैला पदार्थ पाया जाता है। आप लोगों ने मूंगफली को खाया होगा, फोड़ फोड़ी मूंगफली और खाया, कभी कभी ऐसा लगता है ये बहुत ज्यादा कड़वी लग रही है और हम उसको थूक देते हैं बाहर, अजीब सी होती है, उस पर व्हाइट व्हाइट कलर का कुछ फफूंद होता है। तो फफूंद क्या होता है? होता है एफ्लाटॉक्सिन, और एफ्लाटॉक्सिन की वजह से मूंगफली कड़वी लगती है, विषैला पदार्थ है। अगर कुछ ज्यादा मात्रा में एफ्लाटॉक्सिन है तो इंसान की मृत्यु भी हो सकती है। क्लियर है गाइस, समझ में आ रहा है आप लोगों को? आपसे पूछा जाता है कि मूंगफली में कौन सा विषैला पदार्थ, कौन सा पॉइजन पाया जाता है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा कि सर इसमें एफ्लाटॉक्सिन पाया जाता है। एफ्लाटॉक्सिन एक क्या है, कवक है, फफूंद है। क्लियर है? तो नोट करना बिल्कुल अच्छे से, एफ्लाटॉक्सिन स्टार लगा के, एफ्लाटॉक्सिन इसमें पाया जाता है, जिसकी वजह से मूंगफली कैसी होती है, बिटरनेस, ठीक है ना, मतलब कड़वी लगती है मूंगफली। आप इसको नोट कर लेना। कौन सा कवक, इस कवक का नाम क्या है, एफ्लाटॉक्सिन पदार्थ जो बनता है, मतलब किस कवक की वजह से बनता है। तो देखो ध्यान दो, एस्परजिलस, एस्परजिलस फ्लेविस, एस्परजिलस फ्लेविस कवक होता है वो, ठीक है। तो बिल्कुल अच्छे से समझते हुए चलना, नोट करते हुए चलना। इसलिए इसका स्टोरेज जब हम करेंगे ना, तो स्टोरेज के टाइम पर, स्टोरेज के टाइम पर 6 से 8% नमी होना चाहिए। कितनी नमी होना चाहिए? 6 से 8%, इससे ज्यादा होगी तो फिर बनेगा ही बनेगा। आगे बात करते हैं भाई यहाँ पर डिजीज की, रोगों की बात करते हैं कि कौन कौन से रोग लगेंगे। तो एक ही रोग है जो इसका फेमस है काफी ज्यादा, टिक्का रोग किस फसल में लगता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कि सर टिक्का रोग तो मूंगफली में लगता है। किसमें लगता है? मूंगफली। तो भाई नोट करेंगे सभी स्टूडेंट, रोग D I C S E disease, रोग सबसे पहला आता है टिक्का। कौन सा रोग आता है? टिक्का रोग, और इसको हिंदी में भी टिक्का रोग ही बोलते हैं, ठीक है ना, टिक्का रोग। टिक्का रोग एक कवक के द्वारा होता है, कवक है सेरोस्पोरा प्रेस्टोनेटा, पर्सोनेटा, इस कवक के द्वारा ये रोग होता है। और बात कर लेते हैं डायरेक्ट कंट्रोल की। तो कंट्रोल आप करोगे, मेनकोजेब ले सकते हो, क्या ले सकते हो, मेनकोजेब। मैंने बताया था आपको ट्रीटमेंट करना है, इसलिए मेनकोजेब 1.5 केजी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको उपयोग करना है। 40 दिन बाद आपको इसका स्प्रे करना है। कितने दिन बाद? 40 दिन बाद। एंड कार्बेंडाजिन ले सकते हो, कार्बेंडाजिन कितना लेना है, 0.5% का आपको स्प्रे करना है। ये हो गया टिक्का रोग कंप्लीट, सबसे खतरनाक डिजीज। अगला आता है रोग root, root rot, root rot, black rot भी बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं? रूट रोट और ब्लैक रोट भी इसको बोलते हैं। और ये होता है एस्परजिलस निग्रा, एस्परजिलस निग्रा। और कंट्रोल के लिए, कंट्रोल के लिए हम ले लेंगे बाविस्टीन। क्या ले लेंगे? बाविस्टीन 0.3% का हमें क्या करना है, स्प्रे करना है, बिल्कुल अच्छे से याद रखना। इसके अलावा येलो डिजीज लगती है और ये वायरस जनित बीमारी है, सॉरी। इसके कंट्रोल के लिए आपको लेना है एफ ई एस ओ फोर, मतलब आपको क्या लेना है एक तरीके से जिप्सम आपको डालना है, ठीक है। F E S O four ferrous sulphate आपको लेना है, 0.5% का आपको क्या करना है, स्प्रे करना है। और भी बहुत सारे रोग हैं तो हमें ज़्यादा नहीं पढ़ना। इसके अलावा जैसे बर्ड नेक्रोसिस लगता है, बर्ड नेक्रोसिस जो है वो वहाँ किसका कौन है, थ्रिप्स है। कंट्रोल के लिए डाइमेथोएट आप ले लेंगे, ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना। आगे हम बात करते हैं इंसेक्ट की। तो इंसेक्ट तो यार बहुत सारे लगते हैं, मतलब जितने भी इंसेक्ट है ना, जसिड हो गया, एफिड हो गया, ठीक है, ये सारे के सारे इंसेक्ट लगेंगे, थ्रिप्स लगेंगे। कंट्रोल के लिए बात कर लेते हैं डायरेक्ट कंट्रोल। सबसे खतरनाक इंसेक्ट कौन सा है वो भी हम यहां पर बात करेंगे, व्हाइट गर्ब है। सबसे पहले हम देखेंगे इंसेक्ट, तो नोट करो भाई इंसेक्ट, फटाफट नोट करो, aphid, jassid, thrips, white fly, leaf miner and white grub. Direct बात करते हैं व्हाइट गर्ब की। व्हाइट गर्ब, सफेद लट, क्या बोलेंगे, सफेद लट इसको बोलते हैं। और सफेद लट है हेलोट्रिसिया कॉन्सिनुजिया, ठीक है। डायरेक्ट बात करते हैं कंट्रोल की, तो कंट्रोल के लिए फोरेट लेंगे 25 केजी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से क्या लेंगे, फोरेट। क्या लेना है, फोरेट लेना है। फोरेट को क्या बोलते हैं, थीमेट बोलते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी दवाइयां हैं, मोनोक्रोटोपास ले सकते हो, एंडोसल्फान ले सकते हो, ठीक है, और लाइट ट्रैप का यूज कर सकते हो। लाइट ट्रैप जानते हो भाई, आ, मैंने इंस्टाग्राम पे एक पोस्ट की हुई है जिसमें मैं ऐसे किसी एक केन है, तेल का जो ऑयल आता है ना, सॉरी केन आपने देखी होगी ऑयल की, तो उस ऑयल की केन में क्या करते हैं, चारों तरफ ऐसे कट लगा देते हैं चारों तरफ, और उस पर पीला या नीला कलर कर देते हैं, उसमें तेल लगा देते हैं आसपास उसके, ठीक है, नीचे भी तेल भर देते हैं, उजाला कर देते हैं, टांग देते हैं बगीचे में, खेत में, जिसकी वजह से सारे कीड़े वहां पे आते हैं और वो गिर गिर के तेल में मर जाते हैं, डूब के जान गंवा बैठते हैं, ठीक है। तो आप लाइट ट्रैप ले सकते हो। ये हो गया हमारे पास इंसेक्ट। अब हम बात करते हैं यील्ड की। यील्ड, उपज कितनी होती है मूंगफली की, तो बंच टाइप की जो उपज होती है, बंच टाइप बंच टाइप की उपज हमारे पास होगी यहाँ पर 10 से 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। और स्प्रेडिंग जो टाइप है, स्प्रेडिंग टाइप, इसकी उपज ज़्यादा होती है, 15 से 17 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज होती है, बिल्कुल अच्छे से याद रखना। इसके अलावा सेलिंग रेशियो याद रखना सत्तर इंटू सत्तर अनुपात तीस। I hope आप लोगों को पूरा वीडियो लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आप लोगों को उसका आंसर दिया जाएगा। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा आप मुझे सपोर्ट जरूर करें यार, गूगल पे से गूगल पे का जो आईडी है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। गूगल पे की आईडी क्या है देखो, गूगल पे की आईडी है लव प्रकाश, लव प्रकाश गोमे ninety seven at the rate okay H D F C, okay H D F C bank. ये कहां पर डालनी है, अगर ऊपर ही ऊपर सर्च में डालोगे तो क्रॉस आएगा, कोई नहीं है लव प्रकाश नाम का। आपको जाना पड़ेगा, नीचे चार कॉलम बने रहते हैं, चार कॉलम में थर्ड नंबर वाला जो ऑप्शन होता है यहां पर आपको चूज करना पड़ेगा यूपीआई, मतलब यूपीआई, ठीक है ना। यहाँ ट्रांजैक्शन लिखा होता है, ट्रांजैक्शन मनी ट्रांसफर लिखा होता है। यूपीआई पे आप जाओगे, वहां पे आप इसको डालोगे तो नाम आ जाएगा। आपसे जितना हो सके दस रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये आप सपोर्ट जरूर करें मुझे, और वीडियो को बिल्कुल अधिक से अधिक शेयर करते रहे, बिल्कुल अधिक से अधिक आपको शेयर करना है। साथ में जो मेरा दूसरा चैनल है लव प्रकाश गोम में, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको भी सब्सक्राइब करें। तो गाइस कैसा लगा आपको ये वीडियो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, और मेरा जो फेसबुक पेज है, इंस्टाग्राम पेज है, ट्विटर है, इन सब पर आप फॉलो जरूर करें, क्योंकि एग्रीकल्चर के लेटेस्ट अपडेट आपको वहां पर भी मिलते रहेंगे। तो गाइस हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय जवान जय किसान, जय हिंद, ऑल द बेस्ट।